हालो स्टुदेंट्स, वेलकम तो माई चैनल, आम यूर माथ्स टीचर, तोड़ें आम क्लास 10th, सीबीसी एंचियाटे बुक, चैप्टर पेर अफ लीनियर एक्वेशिंस इन टू वैरियेबल्स, इंट्रोड़क्शन पार्ट, Elimination Method का यहाँ पे सिखेंगे, ठीक है, तो Elimination Method क्या होता है, इसको सिखाने से पहले, मैं आपको यह बता देता हूँ, इससे प्रिवेश वीडियो में हमने Substitution Method को सिखा है, बहुत अच्छे से, ठीक है, तो आप लोग वो वीडियो भी वाच कर सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक एक एक्वेशामपल ले लिया है, ठीक है, लेनियर एक्वेशन के लिए, दो एक्वेशन से हैं यहाँ पे, मैं आपको Elimination Method solve करके बताता हूँ, यहाँ पे कैसे हम उसे solve करेंगे, ठीक है, यहाँ पे देखे, X और Y है, किसी को भी हम, I mean, Substitution Method में एक variable को substitute कर देते थे, और second equation में put करके, then, उसकी value find कर ले देते, और यहाँ पे भी हमें Y करना है, यहाँ पे हमें किसी एक variable को eliminate करना है, ठीक है, then, उसकी value हमें मिल जाएगी, और उसकी value हम second equation में put करके, another variable की हम यहाँ पे value find कर लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे X और Y, दो variable है, मैं दोनों को solve करके बताऊँगा, कि आप दोनों को कैसे solve कर सकते हैं, ठीक है, तो firstly हम X को eliminate करके देख लेते हैं, eliminating X, ठीक है, तो X को पहले हम eliminate करेंगे, ठीक है, तो X को eliminate करने के लिए हम firstly देखे, यहाँ पे X का जो coefficient है, वो आपका यहाँ पर 1 है, और यहाँ पर 3 है, ठीक है, तो elimination method क्या होता है, हम coefficient को equal कर देते हैं, ठीक है, जिसे हम eliminate करना होता है, उस coefficient को both equation में equal कर देते हैं, तो देखे, यहाँ पर equation 1 में equal करने के लिए, हमें यहाँ पर इस equation में 3 से multiply करना पढ़ेगा, ठीक है, हम 3 से multiply करेंगे, so, from equation 1, ठीक है, equation number 1 से ठीक है, इसको हम 3 से क्या करदेंगे, multiply, both side पर, यहाँ पर 7 into 3, calculate कर लिए चे, 3X plus 3Y equals to 21, this is your equation number, third, again, equation number third, then, from equation, second and third, calculate करते हैं, पहले हम third को note कर लिते हैं, आप दिखे, third equation आपके, 3X minus 2Y equals to 11, and then, third equation को भी write कर लिए, 3X plus 3Y equals to 21, ठीक है, अब यहाँ पर आपके sign बहुत के same है, यह भी positive है, यह भी positive है, और elimination method में, अगर same आपके sign होते हैं, तो हमें sign को change करना पड़ता है, ठीक है, if positive होता है, तो हम negative कर देते हैं, negative होता है, तो positive करते हैं, but condition यह यह हैं, कि same अगर, आपके coefficient के sign है, अगर same होते हैं, तो देखें, यह plus था, इसे हम minus कर देंगे, यह plus था, इसको भी minus कर देंगे, यह भी plus था, इसको भी minus कर देंगे, अगें note कर लेते हैं, ताकि अच्छे से समझ में आजाएं, 3x minus 2y equals to 11, यहां पर देखेंगे, अभी यह हो गया, minus 3x minus 3y equals to minus 21, इसे eliminate कर देते हैं, देखें, positive 3xy minus, और यहां पर negative 3x, ठीक है, cancel हो जाएगा, negative 2y and negative 3y, बोथ add हो जाएंगे, then minus 5, और यहां पर देखें, यह subtract हो जाएगा, subtract हो जाएगा, then minus 10, now, y की value यहां से हमें पाइंट करने हैं, तो इस minus 5 को इसके denominator में send कर देंगे, so y equals to minus 10 by minus 5, minus से minus cancel, 5 अंसर 5, 5 तो जाएगा, 10, 5 तो जाएगा, 10, यहां से हमें y equals to 2, ठीक है, y equals to कितना मिल गए हमें, 2, अभी हमें x की value चाहिए, तो हम क्या करेंगे, putting y equals to 2 in equation 1, equation 1 हमारी है, x plus y equals to 7, so x plus y equals to 7, x plus y की value है आपके पास, 2 equals to 7, 2 को another side पर हम transform करेंगे, तो x equals to हो जाएगा, 7 यहां पर positive था, another side पर negative हो जाएगा, so it means x equals to 7 minus 2, 5, यहां से हमें x की value मिल गई, इस तरह से हम same अगर coefficient के sign होते हैं, तो यह method apply करके हम x and y की value को find करते हैं, नहीं मैं यहां पर आपको अभी y को eliminate करके बताता हूँ, ठीक हैं, eliminating y, ठीक हैं, अभी हमें क्या करना है, y को eliminate करना है, तो y को eliminate करने के लिए यहां पर देखे, y है और यहां पर 2y है, इसका coefficient यहां पर 2 है, ठीक है, तो 2 है तो हम क्या करेंगे, equation 1 को completely 2 से multiply कर देंगे, from equation, equation 2, sorry, 1st, from equation 1, ठीक है, तो अभी देखे हमें क्या करना है, 2 से multiply करना है, plus y equals to 2 into 7, it means 2x plus 2y equals to 14, this is your equation number 4, ठीक है, यह equation number 4 है, क्योंकि हम यहां पर 3rd already make कर चुके थे, अभी दिखे, हम क्या करेंगे, solve करना है, तो now, from equation, equation 2nd and 4th, 2nd, area 2nd and 4th, इन दोनों को हमें यहां पर नोट कर लेना है, ठीक है, 2nd is 3x minus 2y equals to 11, and 4th equation is 2x plus 2y equals to 14, ठीक है, अभी देखे, आपको जो eliminate करना है, हमें y eliminate करना है, तो y यहां पर positive है, यहां पर negative है, तो अभी हमें sign को change नहीं करना है, ठीक है, यहां पर plus 2y minus 2y, आपका eliminate हो जाएगा, 3x और 2x add हो करके, 5x हो जाएंगे, is equals to 14 and 11, इन दोनों को add कर दीजिए, 25, ठीक है, अब हम यहां से x की value find करनी है, इसलिए यह, x equals to 25 by 5, 5 हों सा 5, 5 हों सा 25, ठीक है, अभी देखे, x equals to क्या आगया हमारे पास यहां से 5, हमने बोथ eliminate करके देखा y को भी, फिर भी हमें x की value 5 ही मिली, यहां से देखे, x की value 5 मिली थी, ठीक है, हम कोई भी method apply करें, या किसी भी variable को eliminate करें, always value same ही आएगी, ठीक है, जो भी होती है, ना देखे, x की value हम क्या करेंगे, equation number 1 में put कर लिंगे, now putting x equals to 5 in equation 1, equation 1 में put करें, equation 1 आपकी है क्या, x plus y equals to 7 है, तो हम यह x की value हैं से कितना put करना है, 5, 5 plus y equals to 7, y equals to 7 minus 5, ठीक है, then y equals to 7 से 5 को subtract करेंगे, तो आपको यहांसे 2 मिल जाएगा, ठीक है, तो जो आपका elimination method है, वो बस इतना ही है, जिस भी variable को eliminate करना होगा, उसके coefficient को पहले हम equal कर लेंगे, if sign जो होंगे, आपके जिस coefficient को आपको eliminate करना है, if same, यानि कि positive होते हैं, then हमें sign को change करना है, ठीक है, if नहीं होते हैं same, then directly हमें solve कर देना है, ठीक है, कोई भी sign को change नहीं करना है, बहुत ही easy और simplest method है, यह आपका elimination method, like substitution method आपने जिस से solve किया था, उससे भी easy है, के वहले हमें coefficient, I mean equal करना है, and then उसे eliminate कर देना है, value आजाएगी, second equation में put करना है, ठीक है, I hope आपको exercise 4.1 introduction part elimination method का बहुत अच्छे से समझ में आगे, इफ आपको कोई भी doubt है, then आप comment box में comment करके मुझसे पोच सकते हैं, ठीक है, and if आपको मेरे वीडियो पसंद आती है, मेरे methods आपको समझ में आते हैं, then please मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए, मेरे वीडियो को like कर दीजिए, और bell icon को press कर दीजिए, ताकि आने वाले notifications आपको मिल सकें, thank you.